LotusAyurvedaIndia में आपका स्वागत है। मैं हूं Utpal Chaudhary। Pregnancy का सफ़र अपने आप में परेशानियों भरा होता है। महिला के शरीर में इतने बदलाव होते हैं कि कई बार वह खुद उन्हें सहजता से स्वीकार नहीं कर पाती है और असहज हो जाती है। इन बदलावों के कारण कई बार उसकी तबीयत बिगड़ जाती है तो कई बार मूड स्विंग होने लगते हैं। इस तरह के सभी बदलाव ना सिर्फ Pregnancy की शुरुआत में बल्कि तीसरी तिमाही में भी नज़र आते हैं। हालांकि तीसरी तिमाही में जो बदलाव हो रहे हैं उनका और ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। पहली तो तकलीफ होती है वो होती है पीठ दर्द। Pregnancy की तीसरी तिमाही में महिलाओं को पीठ में अक्सर दर्द रहने लगता है। इसकी कई वजह हो सकती हैं, जैसे जल्दी नींद ना होना, कंफर्टेबल होकर ना बैठ पाना आदि। इसके अलावा तीसरी तिमाही में अगर आपका शरीर का ज़्यादातर भार सामने की ओर आ जाता है, खासकर पेल्विक एरिया में, इसी वजह से पीठ की तकलीफें बढ़ जाती हैं। ऐसे में मैं आपको सुझाव देता हूं कि बैठने के लिए हमेशा आरामदायक कुर्सी का चुनाव करें, हमेशा पीठ को टेक कर बैठें और ऐसे जूतों को चुनाव करें जिससे पीठ की तकलीफ ना बढ़े, चलने में असुविधा ना हो। जो दूसरी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम होती है तीसरी तिमाही में वो होती है सीने में जलन। गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में सीने में जलन की समस्या भी काफ़ी ज़्यादा बनी रहती है। दरअसल इस दौरान महिला ज़्यादा तला भुना या बासी खाने, बासी चीज़ें नहीं खा पाती है। अगर खाती है तो उस, इससे उन्हें दिक्कत हो सकती है। इससे एसिड रिफ्लेक्स की प्रॉब्लम भी हो सकती है। इस तरह की प्रॉब्लम ना हो इसके लिए ज़रूरी है कि आप एक साथ हैवी मील ना लें, कम कम डाइट लें और गैप खाना में, गैप में खाना खा लें। इससे आपको खट्टी डकारें नहीं आएंगी और एसिड रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्स की प्रॉब्लम भी दूर होगी। तीसरी तिमाही में बार-बार पेशाब आना का प्रॉब्लम बढ़ जाता है। गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में जैसे जैसे शिशु का भार बढ़ता है, इससे पेट के निचले हिस्से में दबाव बढ़ जाता है। यही कारण है कि महिला को अक्सर यूरिन की अर्ज बनी रहती है। आखिरी तिमाही में अक्सर ये भी देखा जाता है कि खांसते या छींकते वक्त भी महिला का अपने आप पेशाब थोड़ा सा निकल जाता है। अगर आप इसी, आपके साथ भी इस तरह की समस्या हो रही है तो आप पेंटी लाइनर्स यूज कर सकते हैं। अगर आखिरी तिमाही में किसी भी पल आपको ऐसा लगे कि वाटर ब्रेक हो गया है तो हो गया है और एमनियोटिक फ्लूइड्स रिस रहा है तो बिना देरी किए तुरंत अपने डॉक्टर से बात करें, उसको दिखाएं। किसी का इंतज़ार मत करें। डॉक्टर को दिखाना ऐसे मोमेंट पे बहुत ज़रूरी हो कि वो आपको नॉलेज नहीं है, उससे आपको तकलीफ़ बढ़ सकती है। अगला प्रॉब्लम होता है तीसरे महीने में सांस लेने में तकलीफ़। गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में अक्सर महिला को सांस लेने में तकलीफ़ हो जाती है। इस तरह की समस्या अगर आपके साथ भी हो तो बेहतर होगा कि इन दिनों ऐसे ब्रीदिंग एक्सरसाइज या योग करें जिससे सांस लेने की तकलीफ़ को दूर किया जा सके। पैरों में सूजन। गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में पैरों में सूजन होना भी बहुत सामान्य समस्याओं में से एक है। कई बार महिलाओं की पैरों की सूजन इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि पैरों में दर्द और खुजली होने लगती है। इस तरह की परेशानी से बचने के लिए ज़रूरी है कि आप काफ़ी मात्रा में पानी पिएं। अगर ज़्यादा तकलीफ़ है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड में मेरा वीडियो आप शेयर कर सकते हैं। आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।